Hello students, how are you all? I hope you all are fine. हम लोग चैप्टर फोर कर चुके हैं। चैप्टर फोर के आपको आपके पास fill the blanks true false चला गया होगा। क्वेश्चन आंसर अभी तक नहीं गया। क्वेश्चन आंसर आप लोगों के पास कुछ दिन बाद जाएगा। कोई भी एक वैकेशन में जा सकता है या फिर कोई भी क्लास जब चलेगा तो हम लोग हम लोग क्वेश्चन चैप्टर नंबर फोर का क्वेश्चन आंसर भेज देंगे। तो आज हम लोग चैप्टर फाइव शुरू करेंगे। चैप्टर फाइव का वीडियो नंबर वन, पार्ट वन। और आपके पास चैप्टर फोर का प्रैक्टिकल भी क्या है, ज़रूर आप लोगों ने देखा होगा, प्रैक्टिस क्या होगा। ये जो चैप्टर है यह है more about M S Excel. M S Excel के बारे में हम लोग यहाँ से और भी जानेंगे। अब हम लोग इस चैप्टर से क्या-क्या जानेंगे, ये क्या है इनके बारे में। तो जो एक्सेल सीट था, एक्सेल सीट में हम लोगों ने क्या किया था, सिर्फ चार्ट बनाया था या फिर हम लोगों ने कोई रिजल्ट बनाया था, ऐस-, ऐसा कुछ काम हम लोगों ने किया था, रो कॉलम का प्लस माइनस किया था, ऐसा कुछ काम किया था। बट यहाँ पे क्या है, हम लोग फॉर्मूला नहीं करेंगे। यहाँ पे हम लोग कोई भी एक एक्सेल सीट में अगर हमारा ऐसा कोई डिटेल्स है, ऐसा कोई डिटेल्स है, इस डिटेल में से कोई नाम हमें ढूंढना है या फिर कोई इवेंट ढूंढना है या फिर कोई मेडल, क्या मेडल इनको मिला है इनके जब ढूंढना है, तो हमें यहाँ पर जो स्टेप्स है वो फॉलो करना पड़ेगा। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले सॉर्टिंग डेटा। सॉर्टिंग क्या होता है, सॉर्टिंग मतलब कोई भी चीज़ चूज करना, ठीक है। अगर आपके पास, अ, सपोज दस पेंसिल है, उसमें से दो पेंसिल ख़राब हो चुके हैं, तो हम लोग उसको सॉर्टिंग करके, या सौ पेंसिल्स है वहाँ से दो पेंसिल या दस पेंसिल नष्ट हो चुका है, तो हम लोग सॉर्टिंग करते हैं कोई चीज़ को। यहाँ पे भी क्या है, यहाँ पे हम लोग सॉर्टिंग करेंगे। सॉर्टिंग क्या करेंगे, sorting means the arrange data either to ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। सॉर्ट करना ऊपर से नीचे तक, नीचे से ऊपर, या बड़े से छोटे, छोटे से बड़े तक हम लोग असेंडिंग करेंगे, ठीक है। In the Excel worksheet, the row and serve the record and column as the field. Field जो होता है वो कॉलम होता है और रिकॉर्ड कहाँ पे रहता है, रोज में रहता है। तो हम लोग रो और कॉलम में फिल्टर करके या शॉर्ट करके हम लोग कर सकते हैं। शॉर्ट करना मैं इजीली यहाँ पे समझाऊँ, यहाँ पे देखो sort A to Z, sort Z to A, custom sort या फिल्टर। कस्टम मतलब हम कोई भी सेट कर सकते हैं, मतलब सब वी वाला ए, ए वाला नाम आ, आगे आएगा, जेड वाला लास्ट में जाएगा। अगर सॉर्ट जेड टू ए करेंगे तो जेड वाला आगे आएगा, ए नीचे जाएगा। कस्टम सॉर्ट क्या होता है, कोई भी खुद से कोई भी शॉर्ट चूज करके हम लोग कोई भी काम कर सकते हैं। फिल्टर भी वही पद्धति है। अब क्या है, इसके लिए क्या करना पड़ेगा, select and cell name the column. यहाँ पे क्या सिलेक्ट सेलेक्ट सेल को करना पड़ेगा, वहाँ पे कॉलम है, कॉलम में जाके इसके लिए आपको होम टैब में जाना पड़ेगा, ठीक है। वहाँ पे शॉर्ट एंड फिल्टर, तो वहाँ पे जो सॉर्ट और फिल्टर ऑप्शन है वहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। एडिटिंग ग्रुप में जो मिलता है उसके बाद आपको यहाँ पे सॉर्ट ए टू जेड या sort Z to A option आएगा, यहाँ पे आप चूज़ करोगे तो ये सॉर्टिंग हो जाएगा, ठीक है।
इसके बाद है sorting data using multiple field. ये था sorting data is single field, ठीक है। ये है देखो सिंगल फील्ड मतलब एक ही घर में, एक ही कोई घर में, यहाँ पे तीन घर हैं, यहाँ पे से कोई भी एक घर में हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं, शॉर्ट करके काम कर सकते हैं। अब आ गया मल्टीपल, मतलब सब घर में एक साथ, यहाँ पे तीनों घर है, तीनों घर में। इसमें भी प्रोसेस एक ही है। सॉर्टिंग कस्टम आपको सही, आ, से, जो सेल है वहाँ पे नेम कॉलम में जा सकते हो, वहाँ पे जाके होम टैब में जाओगे, सॉर्ट एंड फिल्टर जो ऑप्शन है आपको होम टैब पे जब भी क्लिक करोगे वहाँ पे शॉर्ट जो है ये ऑप्शन ऊपर के साइड जो है ऊपर में मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा हेजी आ रहा है बट आपके बुक में देखना क्लियर पिक्चर मिलेगा, वहाँ से आपको मिल जाएगा शॉर्ट एंड फिल्टर। तो शॉर्ट एंड फिल्टर में आपको जाना पड़ेगा एडिटिंग ग्रुप में, फिर वहाँ पे कस्टम शॉर्ट करना पड़ेगा। कस्टम करना मतलब खुद से देना। कस्टम करने के बाद आप शॉर्ट डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा, उस शॉर्ट डायलॉग बॉक्स में आपको क्या क्या चाहिए, किस तरीके, इस तरीके का डायलॉग बॉक्स अपीयर हो गया। यहाँ पे नेम, इवेंट जो भी है उसके बारे में, उसके बाद यहाँ पे सेल कलर या पेंसिल कोई भी दे सकते हो। वहाँ पे ए टू जेड करो, जेड टू ए करो, अलग अलग कुछ भी करो तो शॉर्ट कर सकते हो, मतलब बहुत सारे चीज़ों में ही ढूंढ के निकाल सकते हो। तो ये कॉलम में शॉर्ट कर सकता है, इसमें सॉर्ट ऑन लिस्ट रहता है उसके ज़रिए होता है, and order list arrow list of condition, तो यहाँ पे ऑर्डर लिस्ट आता है, ऑर्डर लिस्ट में जाके आप सजा सकते हो, then click okay करोगे तो ये ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। तो देखो दोनों के संपर्क में आपने जाना, एक है मल्टीपल फील्ड्स और एक है आपका जो है सिंगल फील्ड, ठीक है। दोनों दो प्रकार है, बहुत ही बड़ा स्टेप्स है, तो स्टेप को आपको याद करना पड़ेगा या पढ़ना पड़ेगा। सो, ये दो जो मैंने अभी पढ़ाया इसको आपको फिर से बहुत बार पढ़ना पड़ेगा, प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा, पढ़ना। जिनके पास लैपटॉप कंप्यूटर है वो कंप्यूटर लैपटॉप में जाओ प्रैक्टिस करो, या फिर साइबर कैफे में जाओ आसपास अगर है प्रैक्टिस करो, या फिर नहीं है तो ये वीडियो देखो, प्रैक्टिकल जब मैं भेजूंगा वो प्रैक्टिकल का वीडियो देखना, आपके पास और भी ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आ, इसके बाद भी बहुत सारा ऑप्शंस है, बट आज हम लोग सब नहीं पढ़ेंगे। हमारे पास दो आप लोगों को मैंने स्टेप करवाया, एक ही चीज़ का दो स्टेप है। देखो सॉर्टिंग डेटा का ही दो ही स्टेप है, ये दो ही स्टेप मैंने जो कराए यही दो स्टेप आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पढ़ना पड़ेगा, पढ़ने के बाद कॉपी में उतारना पड़ेगा। हम लोग कॉपी में क्यों उतारे, क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि हमें यहाँ से जितना भी स्टेप्स है ये बहुत ही ज़रूरी है। जिनके पास कम, मैं बार बार बोल रहा हूँ, जिनके पास कंप्यूटर है, लैपटॉप है, या जिनके पास नहीं है, वो लोग थोड़ा सा ये जो स्टेप्स है वो प्रैक्टिस करना, ठीक है। थोड़ा सा जुगाड़ करो किसी के पास से लेके, या फिर जुगाड़ टुगाड़ जुगाड़ करके आप लोग ये काम कर सकते हो। अब ये दोनों बहुत ही बड़ा है और ये दोनों हमारे क्वेश्चन आंसर से रिलेटेड है। जो हम प्रीवियस में मैंने फ्यूचर में जो क्वेश्चन आंसर करेंगे वहाँ पे भी आपको ये दो स्टेप आपको मिलेगा। सो अभी से आप अगर इसको रेडी करके रखोगे तो बाद में आपके प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आप लोग ये स्टेप बहुत ही अच्छी तरीके से करो, अपने कॉपी में, कंप्यूटर कॉपी में ये दोनों स्टेप उतार लो। उतार के के बाद इसको रीडिंग करो, पढ़ते रहो पढ़ते रहो पढ़ते रहो कि आपको याद हो जाए, ठीक है।
तो नेक्स्ट दिन हम लोग इसका जो पार्ट टू वीडियो आपके पास जाएगा और बाकी जो क्वेश्चन आंसर क्लास फोर का है, जो चैप्टर सॉरी चैप्टर फोर का है, वो भी बाद में आपके पास जाएगा। सो आज के लिए thank you all of you, bye, good bye.